आई टी आई के सेकेंड मेरिट लिस्ट आ गई है और साथ में अपग्रेडेशन की भी लिस्ट आ गई है वो बच्चे जो बच्चे फर्स्ट एडमिशन में प्रतिभाग किये थे उसके बाद उन्होंने अपने ट्रेड को फ्रीज किया था कुछ लोगों ने फ्लोट किया था जिन बच्चों ने फ्लोट किया था उनका ट्रेड अपग्रेड हुआ होगा उनकी आई टी आई अपग्रेड हुई है उनके मार्क के हिसाब से तो आप अपना लॉग इन आईडी से लॉग इन करके अपना चेक कर सकते हैं और वो बच्चे जिनको प्रथम प्रवेस में एडमिशन नहीं मिला था, उनका नाम नहीं आया था, वो लोग अपना रेजिस्ट्रेशन नमबर यानि जो फॉर्म बरे थे वो और डेट आप बर थे यानि जनमति थी डाल करके अपना देख लेंगे कि इस बार उनका किसी आई लेटर है, 29 अगस्त 2022 का राज बेवसाइक प्रसिचचड परिसद उत्तर प्रदेश बिससे आपको दिखा देए कि प्रवेस सत्र बाइस में प्रथम चरड से प्रवेसी तब्यर्थियों को उनकी बेहतर बिकल्प में अपग्रेड किये जाने तथा दुती चरड चैन के पर प्रथम चरड में अडमिशन लिये थे और उनको अपग्रेड किया गया, उनको ट्रेड बदला उगा, उनकी ऑईटी बदली होगी, बेतर आईटी अई मिली होगी, बेतर ट्रेड मिला होगा, जो उन्होंने फरस्ट च्वाइस अपनी दी होगी, और दूसरा ये चीज जिन रविवार आवकास साइथ चुटी के दिनों में भी सभी ITI खुली रहेंगी जहां पर आप जाकर के अडमिशन ले सकते हैं और इस बार सबसे महतोपूर्ट चीज़ ये है कि इस बार भी अगर जब आप अडमिशन लेंगे तो वहां पर आपको फिर से freeze और float का मौका मिलेगा अगर आप जिस trade में जिस बेऊसाय में अडमिशन मिला है आप उसको freeze करा सकते हैं अगर उससे आप satisfied हैं तो अगर satisfied नहीं है संतुष्ट नहीं है आपको लगता है कि इससे बेतर trade आपको मिल सकता है तो आप अपने जो form भरेंगे application form वहाँ पे float कर सकते हैं तो दोस्तों ये रही information इसके अलवाँ आपको किसी भी प्रकार का doubt हो कोई परिशानी हो तो आप मेरे telegram channel telegram group e and info को join कर लिजिए description box में मैं उसका link दे दे रहा हूँ जो भी doubts हैं वहाँ से clear कर दिये जाएंगे wish you all the best have a nice day thank you